ओ गौड भागो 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 लेट हो गई मैं असेंबली शुरू होने वाली है ओ बैज रह गया कहां गया मिल गया थैंक गॉड यूनौ वाट आज मेरी फेवरेट क्लास होने वाली है इंग्लिश नहीं, साइन्स भी नहीं मैट्स तो बिलकुल ही नहीं मुंबई अप्स्टेट्रिक्स गाइनेकिलोजिकल सुसाइटी और पीवी आर नैस्ट की क्लास हम रोज नए-नए लोगों से मिलते हैं यहां हमें फिल्मेकिंग सिखाते हैं बड़ा मज़ा आता है और हमें सिखाया जाता है अपने बारे में फणी है ना कोई आपको अपने ही बारे में कुछ कैसे बता सकता है पहले मुझे भी ऐसा ही लगता था पर यह पता नहीं था कि यह क्लास हमें सबसे important exam के लिए तयार कर रही है life के exam के लिए ओ गुड, class चुरू हो गई आज हमें health and nutrition के बारे में बताया जा रहा है जैसे school में आगे बढ़ने के लिए अच्छे marks चाहिए life में आगे बढ़ने के लिए health में full marks होने चाहिए इन session से पहले मैं और मेरे friends चुप-चुपके menstruation डिसकास करते थे लेकिन अब कोई शरम नहीं अब हम बिना किसी tension अपने periods को tackle करते हैं ये confidence MOGS से eye doctors ने हमें दिया क्यूंकि ये बाते चुपानी की नहीं है बताने और share करने से कोई problem problem नहीं रहती मेरी friend जानवी class की topper है पर communicable और non communicable diseases के नाम पे उसका भी डबबा गोल है पर अब ये problem नहीं है क्यूंकि हमारी training में हमें बताया गया है कि prevention is always better than cure हमारे school में साफ सफाई के बड़े strict rules है और अब मैं कोशिश करती हूँ कि ये rules and regulations मैं अपने घर और आसपास के area में भी apply कर सकूँ क्यूंकि sanitation and cleanliness एक healthy life का core है मैं सिर्फ अपनी instructor की बाते repeat कर रही हूँ ओके मैं इतनी भी smart नहीं हूँ ओ वाओ अब हम activities करेंगे ये game spirit जैसा ही होता है बस हर activity में छुपी होती है एक नई सीक जैसे mental health and wellness अपने आपको समझो जो समझ में ना आय इंस्ट्रक्टर से पूछो hopefully तुम भी she's ambassador program को उतना ही enjoy करोगे जितना की मैं और मेरे friends करते हैं और हां अपना बैच पहनना मत भूलना ये तो थी पलवी और उसके दोस्तों की कहानी मैंने तो इस कहानी को सिर्व अपनी आवाज दिय है लिकिन आप इस आवाज को हजारो लडकियों की सच्चाई बना सकते हैं Because when you educate a girl, you educate a community, you cause a wave of change that resonates through the nation and gives way to an enlightened society We are lending our voice to the cause Adieu! जाया एक मत भूलना तो कि अभ़ाज को हुआ कि अभ़ाज को इस आवाज को आवाज को जाब एक जाज नवाज को झाल झाल झाल